राधे राधे सभी को। हम इस वीडियो में जानेंगे कि ज्येष्ठ अमावस्या पर पितरों को कैसे मनाएँ और यदि नहीं मनाया तो क्या होगा उसका परिणाम। तो हम जानेंगे पाँच परिणाम और पितरों को मनाने के चार उपाय। ज्येष्ठ अमावस्या का पावन पर्व 6 जून को है। उस दिन नाराज़ पितरों को मनाने का काम किया जाता है। कहते हैं कि पितर नाराज़ होते हैं तो पितृदोष लगता है। इससे कई प्रकार की समस्याएँ पैदा हो सकती हैं। इस वजह से ज्येष्ठ अमावस्या के दिन स्नान के बाद पितरों की पूजा करने और उनके लिए दान करने का विधान है। इस साल ज्येष्ठ अमावस्या तिथि 5 जून को साय सात बजकर चौवन मिनट से छह जून को साय छह बजकर सात मिनट तक है। ज्येष्ठ अमावस्या के दिन पितरों को मनाना क्यों ज़रूरी है? तो जानते हैं ज्येष्ठ अमावस्या पर नाराज़ पितरों को नहीं मनाएँगे तो क्या होगा। धार्मिक मतानुसार अमावस्या के दिन पितर पृथ्वी पर आते हैं और वे अपने वंश से यह उम्मीद करते हैं कि वे उनको तृप्त करें, उनको प्रसन्न करें। यदि ऐसा नहीं होता है तो वे दुखी और नाराज़ होते हैं, इससे पितृदोष लगता है। पितरों के नाराज़ होने से कई प्रकार की समस्याएँ पैदा हो सकती हैं, जैसे पितर नाराज़ होकर श्राप देते हैं कि उनको, उनके वंश को संतान सुख प्राप्त नहीं हो। इसका अर्थ है कि पितृदोष के कारण भी व्यक्ति संतानहीन या पुत्रहीन हो सकता है। माना जाता है कि यदि पितर के वंश के उनको तृप्त नहीं करते हैं तो वे संतानहीन होने का श्राप दे देते हैं, ताकि जब वे पितर बने तब वे भी अतृप्त रहें। ऐसे वंश को संतान की क्या आवश्यकता है। पितरों के नाराज़ होने के कारण घर में हमेशा कलह कलेश रहता है, परिवार में अशांति का माहौल होता है, परिजन एक दूसरे पर विश्वास नहीं करते हैं। पितृदोष के कारण घर परिवार की उन्नति में बाधा आती है, काम में रुकावटें पैदा होती है और बनते हुए काम भी बिगड़ जाते हैं। पितरों की नाराज़गी से परिवार के सदस्यों को कई प्रकार के शारीरिक कष्ट भोगने पड़ सकते हैं, जैसे कि कोई न कोई सदस्य हमेशा बीमार रह सकता है। पितृदोष के कारण बिज़नेस और नौकरी में तरक्की की संभावनाएँ भी कमज़ोर हो जाती हैं और बिज़नेस आगे नहीं बढ़ पाता है। उनमें भी कई तरह की अड़चनें आ सकती हैं। इसलिए हम अब जानेंगे कि नाराज़ पितरों को कैसे प्रसन्न करें। नाराज़ पितरों को इस प्रकार मनाएँ अपनी ज्येष्ठ, इस ज्येष्ठ अमावस्या पर। ज्येष्ठ अमावस्या पर नाराज़ पितरों को मनाने के लिए सबसे अच्छा उपाय है कि आप सुबह स्नान करने के बाद सफ़ेद वस्त्र पहने, जल से पितरों को तर्पण करें। तर्पण में जल, काला तिल, सफ़ेद फूल और कुसा का उपयोग करना चाहिए। कहा जाता है कि पितृलोक में जल की कमी होती है। जब जल से तर्पण करते हैं तो पितृ तप्त होकर आशीर्वाद देते हैं। अमावस्या के दिन पितरों को खुश रखने के लिए आप पिंडदान, श्राद्ध, पंचबली कर्म आदि कर सकते हैं। जो लोग अपने पितरों का श्राद्ध नहीं करते हैं उनको भी परेशान करते हैं। ज्येष्ठ अमावस्या के अवसर पर पितरों के लिए सफेद वस्त्र, फल, अन्न आदि का दान किसी गरीब ब्राह्मण ब्राह्मण को करें। पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए त्रिपिंडी श्राद्ध कराया जाता है। इसे आप ज्येष्ठ अमावस्या के दिन विधि विधान से करा सकते हैं।